जय हिंद साथियों, मैं Exserviceman sudhir आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। साथियों, UP constable भर्ती के रिटन एग्जाम का आज लास्ट पेपर है और काफ़ी हमारे एक्स सर्विसमैन भाइयों के कुछ सवाल ज़रूर होंगे, जैसे कि expected cutoff, दूसरा कि हमारे UP constable में अगर हमने रिजर्वेशन ले लिया तो दोबारा हम अवेल कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, तीसरा पे प्रोटेक्शन हमें इस जॉब में मिलेगा या नहीं मिलेगा, चौथा यह भी हमारे काफ़ी एक्स सर्विसमैन का डाउट रहता है जो हमारे एलएमसी हैं वे इसमें एलिजिबल होंगे या नहीं होंगे। ऐसे ही कुछ सवालों के जवाब इस वीडियो में हम जानेंगे। साथियों, सबसे पहले हमें UP constable की कट ऑफ को जानने से पहले यह पता होना बहुत ज़रूरी है कि हमारी जो कट ऑफ है वह category वाइज लगेगी या विदाउट category वाइज, यानी कि एक ही लगेगी। जैसे कि आप सभी को पता है कि साठ हज़ार में से फाइव परसेंट हमारा यूपी एक्स सर्विसमैन भाइयों का रिजर्वेशन है, तो लगभग थ्री थाउजेंड वैकेंसी हमारी एक्स सर्विसमैन भाइयों के हिस्से में आती हैं। और जो फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा लगभग टोटल वैकेंसी के ढाई गुने लोगों को बुलाया जाता है, तो आप मान के चलें कि पचहत्तर सौ एक्स सर्विसमैन भाइयों को फिजिकल के लिए इस भर्ती में बुलाया जाना है। अब काफ़ी भाइयों का यह भी कहना होगा कि यूपी ट्रिपल एस सी के हिसाब से कि एक्स सर्विसमैन भाइयों की कट ऑफ एक ही लगेगी, लेकिन मैंने जहाँ तक यह जाना है कि पिछला जो सिनेरियो रहा है उसमें यूपी पुलिस में अलग अलग category wise एक्स सर्विसमैन भाइयों की कट ऑफ लगती है, जैसे कि जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी एक्स सर्विसमैन भाई। एससी और एसटी के हमारे जो एक्स सर्विसमैन भाई हैं वे काफ़ी कम हैं, तो उनकी वैकेंसी फिल नहीं हो पाती हैं। तो जनरल और ओबीसी में ही जो कंपटीशन देखने के लिए मिलता है, लेकिन फ़ायदा तो एक ही कट ऑफ लगने में है। अगर एक कट ऑफ लगती है तो उसमें ज़्यादा फ़ायदा है, क्योंकि उसमें एक्स सर्विसमैन भाइयों की पूरी वैकेंसी फिल हो जाएंगी। category wise वैकेंसी होने से हमारे एक्स सर्विसमैन भाइयों की पूरी वैकेंसी फिल न हो करके एससी और एसटी एक्स सर्विसमैन भाइयों में से जो हमारी वैकेंसी खाली रहती हैं वह जनरल कैंडिडेट को दे दी जाती हैं। तो कट ऑफ एक लगने से ज़्यादा बेनिफिट है, लेकिन होना यही है कि UP constable में एक्स सर्विसमैन भाइयों की category wise cutoff लगनी है, जैसे कि जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी। जैसे कि पिछली भर्ती में भी हमने देखा है कि होता गया है, एक आध भर्ती में एक भी कट ऑफ लगी है, लेकिन अभी जो चांस हैं अलग अलग category wise ही कट ऑफ लगने के हैं। साथियों, फिजिकल के लिए मैं सभी को यही बात कहूँगा, जो expected cutoff हमारी रहने वाली है उसमें आप कुछ भी मान के न चलें। सभी एक्स सर्विसमैन भाई अपनी फिजिकल की तैयारी करें, क्योंकि 4.8 किलोमीटर 25 मिनट में थोड़ा टफ हो जाता है, क्योंकि एक्स सर्विसमैन भाइयों की एज हो जाती है, प्रैक्टिस छूटने के बाद में थोड़ा सा टफ होता है। मोस्टली हमारे एक्स सर्विसमैन भाई 70 से 75 परसेंट अपना फिजिकल क्रैक कर देते हैं, क्योंकि उनको पाँच किलोमीटर दौड़ने की आदत होती है और एक महीने में वो अपना रिदम पकड़ लेते हैं। तो काफ़ी हमारे एक्सर्विसमैन भाई ट्वेंटी फाइव मिनट में ईजिली कर लेंगे। लेकिन थोड़ा सा जिनको प्रॉब्लम है उनके, उनको ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत रहती है। फिजिकल के लिए कट ऑफ की बात करूँ तो हमारे जो जनरल एक्सर्विसमैन भाई हैं उनके भी अगर किसी के फोर्टी मार्क्स के करीब बन रहे हैं तो वे सभी अपनी फिजिकल की प्रिपरेशन कर सकते हैं। ओबीसी, एससी और एसटी सभी एक्सर्विसमैन भाई हमारे फिजिकल में जाएंगे, उनकी कट ऑफ की कोई ज़रूरत नहीं है। फाइनल मेरिट की जो कट ऑफ का आइडिया हमारा लगने वाला है वह फिजिकल के लिए जो कट ऑफ आएगी उससे लगभग लगभग लग जाएगा कि हमारा कितनी फाइनल मेरिट जा सकती है। दूसरा हमारे जो दूसरा जो हमारे एक्सर्विसमैन भाइयों का जो सवाल रहता है कि UP constable में अगर हमने रिजर्वेशन ले लिया तो क्या हम दोबारा अपना यूपीएसआई या आर ओ ए आर ओ या यूपी पीसीएस में अपना रिजर्वेशन ले सकते हैं? तो साथियों, जो सेंट्रल का गवर्नमेंट रूल है उसमें एक बार जॉब का है, यूपी स्टेट का कहीं पे भी एक बार रिजर्वेशन लेने का रूल नहीं है। और मैं भी अभी हायर पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहा हूँ और काफ़ी हमारे एक्सर्विसमैन भाई ऐसे हैं जो ऑन ग्राउंड मैंने देखा है जो UP constable से यूपीएसआई में आए हैं या UP constable से आर ओ ए आर ओ में गए हैं, तो उनको कभी किसी को प्रॉब्लम नहीं है। यानी कि अभी तक यूपी गवर्नमेंट का कोई वैसा लेटर नहीं है कि आपको सिर्फ एक बार रिजर्वेशन मिलेगा। सेंट्रल गवर्नमेंट का ज़रूर है, लेकिन यूपी गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट की रूलिंग अलग है। तो यूपी गवर्नमेंट ने हमारे काफ़ी एक्सर्विसमैन भाइयों ने दो या उससे ज़्यादा बार अपना रिजर्वेशन लिया है, तो अभी तक आप भी ले सकते हैं। आगे आने वाले समय में क्या होगा वो तो कोई नहीं कह सकता है। तीसरा रहता है कि पे प्रोटेक्शन का, कि UP constable में हमारे एक्सर्विसमैन भाइयों को पे प्रोटेक्शन मिलेगा या नहीं मिलेगा। साथियों, अभी तक के जो हमारी UP constable की भर्ती हुई है उसमें सभी हमारे एक्सर्विसमैन भाइयों को पे प्रोटेक्शन मिला है, पिछली भर्तियों में भी मिला है। लेकिन फ़िलहाल का जो सिनेरियो है उसमें यूपी गवर्नमेंट ने एक्सर्विसमैन भाइयों को किसी भी जॉब में पे प्रोटेक्शन बंद किया हुआ है, चाहे वो लेखपाल हो, चाहे वो UP constable हो, चाहे वो यूपीएसआई हो। हमारे बैच से भी कुछ हमारे एक्सर्विसमैन भाइयों ने कोर्ट में केस डाला हुआ है, उसके अदर भी हमारे काफ़ी एक्सर्विसमैन भाइयों ने कोर्ट में केस डाला हुआ है। तो अभी यूपी तो अभी एक्सर्विसमैन का जो पे प्रोटेक्शन का रूल है वो कोर्ट में विचाराधीन है। जो भी जजमेंट होगा कोर्ट के हिसाब से होगा, लेकिन वर्तमान में जो स्थिति है यूपी गवर्नमेंट ने अपना पे प्रोटेक्शन बंद कर रखा है एक्सर्विसमैन भाइयों के लिए। तो आप अगर कांस्टेबल में आते हो तो यही मान के आएँ कि पे प्रोटेक्शन ना मिलने के चांस बहुत ज़्यादा हैं, मिलने के चांस बहुत कम हैं। तो आप अपनी थर्टी फाइव के के अप्रोक्स ही सैलरी मान के चलें। हमारे एक क्वेश्चन हमारा यह भी रहता है हमारे एक्सर्विस भाइयों को, क्या एलएमसी जो हमारे एक्सर्विसमैन भाई हैं वे UP constable में एलिजिबल होंगे या नहीं होंगे, क्योंकि यह बेल्ट जॉब है और काफ़ी एक्सर्विसमैन भाइयों को हमारे जो मेडिकल वाले होंगे, जो एलएमसी होंगे, उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट कर रहे होंगे। साथियों, मेरा, मैंने जहाँ तक ऑन ग्राउंड देखा है तो एलएमसी होने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको बस अपना फिजिकल क्लियर करना है। दूसरा, जो आपका मेडिकल एग्जामिनेशन यूपी पुलिस द्वारा कंडक्ट कराया जाएगा, आपको उसमें पास होना पड़ेगा। उसमें बहुत नॉर्मल आपकी नॉकनी और आई ईयर नॉर्मल आपका हाइट चेस्ट वेट होता है, तो उसमें आपको क्लियर करना पड़ेगा। अगर आपको मेजर कोई प्रॉब्लम है तो उसमें तो आपको प्रॉब्लम होने ही वाली है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ आपको एक बार फिजिकल नहीं करना है, इसके बाद आपकी छः महीने ट्रेनिंग भी होनी है, उसमें भी आपको सिविलियंस के साथ में अपनी ट्रेनिंग करनी है। हमारे काफ़ी एक्सर्विसमैन भाइयों को यह भी क्वेश्चन रहेगा कि क्या हमें कोई फिजिकल में छूट है, तो एक्सर्विसमैन भाइयों को कोई फिजिकल में छूट नहीं है। 4.8 किलोमीटर 25 मिनट में रनिंग करनी है। आफ्टर सिलेक्शन ट्रेनिंग के दौरान में भी आपको कोई छूट नहीं मिलने वाली है, आपको सभी नए लड़कों के साथ ही ट्रेनिंग अपनी करनी पड़ेगी। तो आप फिजिकल फिट अपने आप को UP constable के जॉब के लिए आपको फिजिकल फिट होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ट्रेनिंग में भी आपकी फिजिकल एक्टिविटी होनी है। अब काफ़ी हमारे एक्सर्विसमैन भाई फाइनल मेरिट की अपेक्षा करेंगे। मेरी भी कई एक्सर्विसमैन भाइयों से बात हुई है, तो काफ़ी अच्छे अटैम्प्ट हैं हमारे एक्सर्विसमैन भाइयों के। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही कम हमारे एक्सर्विसमैन भाइयों के अटैम्प्ट हैं, काफ़ी अच्छी तैयारी भी है लोगों की, तो इस बार नंबर भी उनके अच्छे आने वाले हैं, क्योंकि वैकेंसी ठीक ठाक है, तो इस हिसाब से कट ऑफ भी हाई नहीं जाएगी। अब देखना यह होगा कि आपकी फिजिकल की कट ऑफ कहाँ पे रहती है। फिजिकल की कट ऑफ आने के बाद में final cutoff का लगभग लगभग आइडिया लग जाएगा। तो फ़िलहाल की कंडीशन में जो भी हमारे एक्सर्विसमैन भाई पार्टिसिपेट कर रहे हैं UP constable में, वह अपनी फिजिकल की प्रिपरेशन करें, चाहे उनके 40 मार्क्स बन रहे हों, चाहे उनके 60 मार्क्स बन रहे हों, फिजिकल में मौका मिलेगा, क्योंकि टोटल वैकेंसी के ढाई गुने यानी कि पचहत्तर सौ के करीब एक्सर्विसमैन भाई फिजिकल में बुलाए जाएंगे। तो वहाँ पे सभी, मेरे हिसाब से सभी एक्सर्विसमैन भाइयों को मौका मिलेगा, क्योंकि काफ़ी और भी भर्ती काफ़ी सारी क्लियर हुई हैं, तो इतने पेंडिंग भी नहीं है। लगभग लगभग इतने ही एक्सर्विसमैन भाई पचहत्तर सौ या आठ हज़ार के करीब, इससे ज़्यादा एक्सर्विसमैन भाइयों का पार्टिसिपेट नहीं होगा UP constable में। वैसे मैं भी अपने चैनल के कम्युनिटी पोस्ट में एक पोस्ट कर दूंगा, जहां पे मैं आपके अटैम्प्ट्स वगैरह पूछूंगा। अगर अब आप वहां पे वोट करेंगे तो आपके भी कुछ आइडिया लग पाएगा कि हमारे कितने भाई पार्टिसिपेट कर रहे हैं और कितने भाई नहीं कर रहे हैं। आप भी अपने एग्ज़ाम के दौरान काफ़ी एक्सर्विसमैन भाइयों से मिले होंगे या उनसे बात की होगी। आप करंट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो आपको भी आइडिया होगा। तो आपका क्या आइडिया है कि कितने हमारे एक्सर्विसमैन भाई पार्टिसिपेट कर सकते हैं और final cutoff कहाँ तक जाएगी, आप भी कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। तो जैसे ही फिजिकल की कट ऑफ आती है, लगभग लगभग मुझे अपने आइडिया के हिसाब से मैं बता दूंगा कि आपकी final cutoff कहाँ से कहाँ तक जा सकती है। और कट ऑफ की बात करें तो category wise ही कट ऑफ आने वाली है, जहाँ तक मेरा आइडिया है। लेकिन फ़ायदा एक एक ही कट ऑफ आए उसमें ज़्यादा फ़ायदा है, क्योंकि हमारी पूरी वैकेंसी फिल हो पाएंगी। लेकिन पुलिस की भर्तियों में जो पिछला सिनेरियो रहा है उस हिसाब से category wise ही कट ऑफ आएगी। आपका और भी कोई क्वेश्चन पुलिस के बारे में अगर जानना हो कांस्टेबल भर्ती के हिसाब से एक्सर्विसमैन भाइयों से रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उनका जवाब देने की कोशिश करूंगा। अगर मुझे नहीं भी पता होगा तो मैं अपने जो मेरे सीनियर एक्सर्विसमैन भाई हैं, जो नॉलेजेबल हैं, उनसे पूछ करके मैं आपके क्वेश्चंस का जवाब देने की कोशिश करूंगा। बाकी भी UP constable से जुड़ी कोई जानकारी मेरे सामने होगी तो मैं आपके साथ में साझा करूंगा। धन्यवाद, जय हिंद।